हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel धाकड़ किसान में। तो दोस्तों, आपने अभी बारिश का मौसम चल रहा है और आपने बहुत सारी जो बारिश की खरीफ की फसल होती है वो आपने लगाई होगी, उसी में एक मक्का लगाई है। तो आपने एक नाम सुना होगा fall army worm. जी हाँ दोस्तों, fall army worm. आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, fall army worm के बारे में, और इसके बारे में पूरी जानकारी जानेंगे कि ये कहाँ से आया, इसका ये जो insect होता है ये क्या करता है, ये किस चीज़ को ज़्यादा खाता है, इसके क्या क्या उपाय हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों बने रहे पूरे वीडियो में, पूरे वीडियो में अंत तक बने रहिए। और यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को नीचे लाल अक्षरों में आए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास ही बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको हमारी आने वाली हर इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रही है। तो अगर हम बात करें fall army worm की, जो आपने नाम भी सुना होगा, fall army worm एक insect है जो कि बहुत तेज़ी से अपने भारत में ये insect ने बहुत सारे राज्यों में फैला है और अब इसके बारे में पूरी जानकारी जानेंगे। तो दोस्तों किसान भाइयों, जैसा कि जो मक्का की फसल होती है उसमें बहुत सारे कीट, बहुत सारे रोगों का जो इफेक्ट होता है वो बहुत ही प्रभाव उस पर बहुत ज़्यादा होता है। उसी में से जो दूसरे कीट होते हैं उनसे आप कंट्रोल पा सकते हो, बट एक मैंने आपको नाम बताया था अभी fall army worm, जिसे fall army worm के नाम से जानते हैं। ये बहुत ही घातक और बहुत ही खतरनाक insect है, कीड़ा बोल सकते हो आप इसे। ये मतलब आपकी फसल को इस टाइप से, ये देखिए यहाँ पर मेरी मक्का है, ये देखिए इस टाइप से इसको पूरा खा जाता है। और जो इल्ली होती है ये लार्वा छोड़ती है, यानी कि लार्वा जो अगर प्लांट के किसी, यहाँ देखिए ये मक्का का इस दोनों ये पत्ते इनके बीच में लगा हुआ है, आपको देख सकते हैं पूरा अंदर लार्वा दिखेगा इसके अंदर है। इसके अंदर मैं आपको अच्छी तरीके से बताता हूँ। यहाँ देखिए, ये देखिए मैं इसको थोड़ा उखाड़ के देखता हूँ, ये fall army worm है। तो इसकी अब बात करें कि ये कहाँ से आया, तो ये ज़्यादातर जो अफ्रीका और रवांडा, उगांडा जो देश से कंट्री है उनमें बहुत सालों पहले पाया जाता था, बट जो इसका प्रभाव है जो वो बहुत ही ज़्यादा है और बहुत ही ख़तरनाक जो मक्का की फसल होती है सबसे ज़्यादा ये अपने भारत में इसीलिए आया क्योंकि इसमें यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो थोड़ा वार्म है, यानी कि थोड़ा गर्म है, उसी वजह से यहाँ पे इसका आतंक बहुत देखने को मिलता है। इसके ज़्यादातर फसलें ये हम मक्का की फसल में बहुत ज़्यादा नष्ट करता है। अगर इसकी बात करें इसके आने की, तो ये सबसे पहले छत्तीसगढ़ में 2019 जनवरी 2019 में मतलब इसके कुछ मामले देखने को मिले थे। और इसके बाद अगर हम बात करें उससे बाद ये लगभग एक साल के लमसम वो छत्तीसगढ़, कर्नाटका जैसे राज्यों में फैल गया। और इसके बाद धीरे धीरे वो यानी कि नॉर्थन स्टेट यानी कि उत्तरी राज्यों से मध्य भारत के उसमें बहुत ही ज़्यादा फैल गया। और धीरे धीरे ये भारत के लगभग 10 राज्यों, 12 राज्यों यानी कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटका, छत्तीसगढ़, इन राज्यों में फैल गया और इसका आतंक बहुत ही देखने को मिला।
जी हाँ दोस्तों, तो बात करते हैं fall army worm जो होता है वो मक्का की फसल में किस प्रकार से इफेक्ट करता है, वो कैसे काम करता है, कहाँ पर खाता है। तो ये देखिए जो मेरी मक्का की फसल है, ये देखिए यहाँ पर पूरे इसके जो लीव्स है, इसके पत्ते हैं, इसको पूरी तरीके से खा चुका है। और यहाँ पर जो ये देखिए मक्का के ये पत्ते हैं, जो मेन हमारे इधर इसको पोटा बोलते हैं, वहाँ पर ये जाता है। और इसका जो ये आप देख रहे होंगे ब्लैक ब्लैक कलर और थोड़ा इसमें जो आप देख रहे होंगे ये इनका लार्वा है। और ये एक प्लांट से दूसरे प्लांट के ऊपर कैसे ट्रांसप्लांट होता है, जैसे कि जो ये लार्वा होता है ये ज़मीन पर गिरता है और यही इसका इसमें इनके जो fall army worm होता है इसके अंडे होते हैं, वही निकल के किसी उसके पास ही वाले प्लांट पे लगेंगे, यानी कि एक प्लांट से ये दूसरे प्लांट में ट्रांसप्लांट होता है। और इसी के बाद अगर इसी के पास वाला प्लांट देखिए तो इस पर दूसरे वाले में फैला है और उसी से दूसरे प्लांट से वापस फिर तीसरे प्लांट में जाएगा। इसी प्रकार ये आपके पूरे खेत को नष्ट कर देगा और आपकी फसल है वो बहुत ही कम पैदावार होगी। तो सबसे पहले किसान भाइयों आपको इसी का जो स्प्रे करना है, इसे इसका इलाज करना है, वरना मक्का की फसल कमज़ोर पैदा होगी। तो जी हाँ दोस्तों, ये जो fall army worm है ये मक्का के सहित अन्य फसलों जैसे सोयाबीन इन चीज़ों में भी इसका इफेक्ट देखने, प्रभाव देखने को मिलता है, बट कुछ हद तक कम होता है इसका प्रभाव, उनसे फसलों का इतना अच्छा ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। ये देखिए यहाँ पर इसका लार्वा लगा हुआ है मेरी मक्का की फसल पर, ये देखिए पूरी जो इनके पत्ते हैं इनको भी खा चुका है। और इसे एक और इसका दूसरा नाम है जो fall army worm है, इसका एक दूसरा नाम है जिसे अमेरिकन कीड़ा भी बोलते हैं। हमारे यहाँ कुछ अमेरिकन कीड़ा के नाम से भी इसे जाना जाता है fall army worm को। तो ये बहुत ही ज़्यादा अपने इंडिया में फैला है, जो गर्म स्टेट होता है इसलिए यहाँ पर फैला है। तो दोस्तों और इसके बाद हम बात करेंगे इसके उपाय की, तो किन किन चीज़ों से ऐसे कौन से जो केमिकल इंसेक्टिसाइड आते हैं उनसे आप इसको नष्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, अभी तक तो भारत में बहुत सारे ऐसे इंसेक्टिसाइड हैं जो कि दावा करते हैं कि इनको अच्छी तरीके से नष्ट कर सकते हैं। उन्हीं में से एक जो आता है इमाबेक्टिन बेंजोएट फाइव परसेंट एच जी, आपने इल्लियों के इनके लिए अच्छा सुना ही होगा और ये भी कारगर सिद्ध होता है। बट जो कुछ और ऐसे उपाय हैं वो आपको कृषि विज्ञान केंद्र आपके यहाँ वहाँ जाकर पता करें। और यहाँ पर इसे जो इसमें मैंने आपको बताया इमामेक्टिन बेंजोएट, आप इसका भी स्प्रे कर सकते हैं, इससे भी आप इसे कुछ हद तक कंट्रोल करेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जो पूरी fall army worm के बारे में मैंने इसमें आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश की। मेरे पास जितनी जानकारी थी जितनी जानकारी मैं इकट्ठा कर पाया। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय जवान जय किसान। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दबा कर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी fall army worm के बारे में कहाँ से आया है, क्या है, किन किन फसलों पे अटैक करता है, ये भी उनको जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।